वीडियो को नीचे दिएगे स्क्राइब बटन को क्लिक करें उसके साथ बिल आइकोन को भी क्लिक करें इनी वीडियो देखने के लिए और दोस्तों वीडियो को लाइक करें सेरे करें अपने दोस्तों के साथ और दोस्तों वीडियो को फुल देखें और दोस्तों वीडियो को लिख करना है उसके दोस्तों सभी s hep da box से सेम है फिर मैं आपको करके बता देता हूं आपने क्या करना है भी क्टुर में जाना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं यह परकार जैसे सेटर बोक्स से अभी मैं आपको दिखा देता हूं कि प्रेंडर में कोई software नहीं है तो अभी आपने क्या करने हैं पर dump कर देना है और उसके बाद यहां पर आपने इसको ओके करना है भी कहां पर आपने कोपी करना है फिर आपको स्टार्ट कर देना है तो दोस्तों software करते से में यह डंप लेते से में लाइट नहीं चाहिए यहां पर लिखा भी हुआ है वरना आपका software खराब हो जाएगा तो दोस्तों अभी यह देखें अभी में डंप लेरम और इसको software करके भी दखाऊंगा तो दोस्तों यह ओके अभी यह आपका software हो चुका है तो आपने क्या करना है यहां पर यह अगर software करना हो तो आपको मैं back जाकर दिखा देता हूं आपने जब setup चल पड़ा तो मीनू तो जहां पर जुनिटी में जाकर आपने software अपड़ेट करना है जहां पर आपने software जो आपने डंप लिए अभी आपके समने इसको ok कर देना है पर इसको press कर देना है तो दोस्तों software स्टार्ट हो चुका है लाइट का द्यान रखें इनवेटर पर इसका hardware करें तो दोस्तों यह अभी आपको मैं आगे प्रकारिया पर भी करके दखाऊंगा और इसमें वाइफाई कॉन सी डोंगा लगे कि वो भी आपको नेस्ट वीडियो में बताऊंगा तो दोस्तों वीडियो के नीचे भी आपको लिंक मिल जाएगा उस चैनल जो लैक्ट्रोन चीजें आती है जैसे एंपरिफेर हो गया एलसीड होगी उनका जो रिपेर में हेल्प वीडियो तो फो पीडियot है उसकी वीडियो में आका लिंक को करें वीस चैनल को आपको लेन वीडियो देखने के लिए मिलती रहें गी तो दोस्तों यहुस्तार हो चुका आइज उनको अच्छी लगी वायक